हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और किट्टू भी ठीक है। तो एक दिन के बहुत ख़तरनाक वाले फीवर के बाद आज मैं अपना वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ, क्योंकि कल तो बिल्कुल हिम्मत नहीं थी। व्लॉग मेरे पास वीडियोस रखी थी, लेकिन मेरी एडिट करने की भी हिम्मत नहीं हुई। तो मैंने सोचा है कि चलो आज मैं आप लोगों को तक एक शायद इस वीडियो को पहुँचा दूँगी। तो कल मुझे इतना तेज़ फीवर हुआ, ऐसा हुआ कि परसों रात से ही मुझे थोड़ा ठंडा सा महसूस हो रहा था और फिर हुआ क्या कि ऐसा फील होता जैसे जॉइंट्स पेन और कमर दर्द बहुत ज़्यादा हो रही थी, सर दर्द। तो पूरी रात मुझे ऐसा लगा कि शायद मैं ठंड महसूस कर रही हूँ। तो सुबह तक जाते जाते इतना तेज़ मुझे फीवर, इतना तेज़ और सर दर्द तो मैं लाइफ में पहली बार ऐसा देख रही हूँ कि ऐसा सर दर्द मुझे पहली बार हुआ है जैसा इस बार हुआ। ऐसा लग रहा था कि मेरी पूरी नस फट जाएगी। लेकिन उसके बाद फिर मैंने क्या होता है कि जब हमें फ़ीवर वगैरह होता है ना तो हम अपने घर से ही टैबलेट्स ले लेते हैं। पैरासीटामोल ली मैंने, डोलो ली, लेकिन मुझे कुछ भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं। एट लास्ट जब शाम को पाँच बजे के आसपास तक, पाँच बजे तक मैं बिल्कुल नहीं उठी, बिल्कुल बिस्तर से उठ ही नहीं पाई, इतनी ज़्यादा मुझे ठंड लग रही थी। आ, मतलब कंडीशन ये थी कि मैं छत पर भी लेटी थी धूप में और ऊपर से ब्लैंकेट भी डाला था, तब भी मुझे ठंड लग रही थी, इतनी बुरी हालत थी। तो कपड़े देखो कैसे उड़ रहे हैं। और फिर पाँच बजे एट लास्ट क्या हुआ कि मेरे सिर का दर्द इतना बढ़ गया, इतना बढ़ गया कि मैं तो डर गई। मैंने कहा सो सर की नस फटेगी शायद से, तो अब मुझे जाना ही होगा। तो क्योंकि हिम्मत मेरे अंदर जाने की थी नहीं डॉक्टर तक, तो मैंने सोचा घर से ही ले लेती हूँ, थोड़ा रिलैक्स मिलेगा तो जाऊँगी। रिलैक्स थोड़ा सा भी नहीं मिल पाया। तो उसके बाद फिर मैं डॉक्टर के पास गई, डॉक्टर ने इतनी अच्छी दवाई दी, इतनी अच्छी दवाई खाने के एक घंटे बाद मुझे थोड़ा सा रिलैक्स हो गया। तो लेकिन एक ही दिन में शक्ल ऐसी हो गई कि बहुत बुरी मेरी बैंड बज गई बिल्कुल अच्छे से। आप देख सकते हैं अभी मैं काफ़ी फ्रेश फील कर रही हूँ, लेकिन आप लोगों को देख के फिर भी यही लग रहा होगा कि मैं फ्रेश नहीं फील कर रही हूँ। अभी मैं आ, बाल धुल के और नहा कर आई थी, थोड़ा सा छत पर लेट जाऊँ, मैंने कहा थोड़ा धूप में लेटूँगी ना तो सही रहेगा, क्योंकि आ, क्या होता है कि फ़ीवर के बाद जब पसीना आता है ना तो बहुत गंदे तरीके से पसीना आता है वो। तो मैंने कहा फिर वही इतने जंप्स हो जाते हैं बॉडी पर, तो नहा लेते हैं। गर्म पानी से नहाई हूँ वैसे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन होता क्या है कि नहाने से ना देखो बॉडी पे पानी लगता है तो थोड़ा सा इफ़ेक्ट तो उसका पड़ता है, तो थोड़ी ठंडा सा मुझे महसूस हो रहा था, तो मैं आई हूँ छत पर। और फिर क्या अभी देखते हैं क्या करते हैं। तो देखती हूँ ये वीडियो आप तक कब जाएगी, जल्दी ही कोशिश करूँगी कि आप लोगों तक पहुँच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, थोड़ी देर धूप में लेटने के बाद मैं नीचे आ गई थी और यहाँ पर हमारे कुछ जो नए कपड़े थे मतलब जो तैयार, बिना तैयार की हुई साड़ियाँ, जोड़े इस टाइप के जो कपड़े थे वो रखे थे। और ये जो अलमीरा है ना, इसमें मेरा हाथ नहीं पहुँचता है तो इसीलिए मैंने अपने भाई को बुला लिया कि एक बार थोड़ी सी हेल्प कर देना। और ये हमारी कुछ साड़ियाँ भी बाहर रखी थी जो कुछ टाइम पहले पहनी गई थी। तो अभी तक ये ऐसे ही बाहर रखी थी। तो मैंने सोचा कि चलो इनको भी फ़ोल्ड कर देती हूँ, क्योंकि पता है अगर ज़्यादा दिन साड़ियाँ फिर कोई भी ऐसा कपड़ा बाहर रखा रहता है ना तो फिर मतलब वो ख़राब ही हो जाता है। तो इस वजह से मैंने सोचा कि चलो इनको कर देती हूँ मैं तह और अंदर रख दूँगी। और अभी सारा काम फिनिश करने के बाद हम लोग थोड़ी सी सफ़ाई कर रहे थे। तो यहाँ पर बाहर वाले रूम में आ गए हैं, बेडशीट बिछा दी है। बेडशीट कैसी लगी इस बार मैंने थोड़ा अलग सा कलर लिया है, ब्लू और पिंक का कॉम्बिनेशन। तो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये वाला रूम हमारा इतना ज़्यादा गंदा होता है क्योंकि रोड की साइड वाला रूम है, डबल रोड वाला है तो इतना ज़्यादा गंदा होता है कि बस पूछिए मत। तो मैं क्या करी थी एक एक कमरे को पूरा फिनिश कर रही थी, पहले उसकी डस्टिंग कर दी, फिर झाड़ू लगाई, फिर पोछा लगाकर साथ में छोड़ दिया। तो इससे क्या होता है कि थोड़ा सा काम ना जल्दी फिनिश होता हुआ दिखाई देता है। आ, कई बार क्या होता है कि एकदम से कोई ना कोई आ जाता है तो कम से कम एक रूम तो ऐसा हो जाता है कि आ, कोई बैठ जाए, जल्दी से फिनिश हो जाए। अगर ऐसे करें कि मतलब पूरे घर में एक बार झाड़ू लगाई और फिर पूरे घर में पोछा लगाया तो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम उसमें लगता है। तो मैंने सोचा कि चलो एक एक करके फ़िनिश कर देती हूँ। इसके बाद मुझे जाना था ब्लड टेस्ट कराने, तो इसके बाद मैं जाऊँगी ब्लड टेस्ट कराने। तो यहाँ पर हम लोग आ गए हैं ब्लड टेस्ट कराने। मुझे भी और मेरे भाई को भी फ़ीवर था तो हम लोग दोनों ही ब्लड टेस्ट कराएँगे। तो पहले इसके सैंपल लिए जा रहे हैं और इसके बाद मैं अपना सैंपल दे दूँगी, क्योंकि मुझे इंजेक्शन से और सिरिंज से बहुत ज़्यादा डर लगता है। तो उसका हो चुका है, अब मेरा नंबर आ चुका है और मेरे को ना इससे पहले मतलब ये इंजेक्शन देख के ना मुझे बहुत ज़्यादा डर लगना स्टार्ट हो जाता है। मतलब ये मेरे लिए बहुत बड़ा टास्क होता है, इंजेक्शन लगवाना, सिरिंज लगवाना, ये बहुत बड़ा मुझे लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी ये सब काम करने के बाद हम जाएंगे घर पर।
सबसे ज़्यादा जो डर लगता है वो ब्लड वगैरह देने से मुझे इसलिए लगता है क्योंकि मेरे जो नसें हैं वो बिल्कुल भी नहीं मिल और नस ना मिलने की वजह से इतनी जगह उनको ढूंढना पड़ता है कि बार बार हर जगह दर्द होता है बार बार हर जगह दर्द होता है। तो दूसरे हाथ में वो कई बार ट्राई कर चुके थे, उनको नहीं मिली। अब ये दूसरे हाथ में ट्राई कर रहे हैं। आ, मतलब राइट से मिली थी और उसके बाद आ, मैं आ गई थी घर पर। तो चलो यहाँ पर आज हम कुछ आपके लिए अच्छा अच्छा बनाते हैं। तो यहाँ पर बना रही हूँ मैं गोलगप्पे। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से आप लोगों के मुँह में मुझे पता है पानी आ गया होगा तो तैयार होकर बैठ जाइए। गोलगप्पे लगभग थोड़ी ही देर में बनकर तैयार हो जाएँगे। तो यहाँ पर मैंने सूजी ले ली है। सूजी वाले जो गोलगप्पे होते हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे और क्रिस्पी होते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कप सूजी ली है और उसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल ऐड कर दिया था। उसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम थोड़े से गर्म पानी से इसको गूँथेंगे और यही जो प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसको आप लोग ध्यान से देखना। तो कुछ इस तरीके से काफ़ी मेहनत के साथ इसको 10 मिनट इसी तरीके से गूँथते जाना है। और देखो जो हमारी सूजी है ना, वो स्टार्टिंग में लग रहा था कि पानी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन जब हम उसको ऐसे गूँथते रहते हैं ना तो वो पानी काफ़ी हद तक सोख लेती है। और इस तरीके से आप देख सकते हैं कि मैं कैसे कैसे इसको बना रही हूँ, आप वैसे ही इसको बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आप देखना आगे आगे कैसे बनते हैं। तो आटा हमारा काफ़ी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है और मैं इसकी छोटी छोटी बॉल्स बनाकर रख लूँगी। जितना बड़ा हमारा गोलगप्पे का साइज़ होता है उसके अकॉर्डिंग जैसे हम रोटी का बनाते हैं तो इसका भी इसी तरीके से बन जाता है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से बेल कर थोड़ा लंबा लंबा शेप आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। अगर आपको गोल पसंद है तो गोल रख लीजिए, अगर आपको थोड़ा ओवल शेप में पसंद है तो ओवल शेप में रख लीजिए। और ये देखिए मैंने कुछ इस तरीके से बनाए हैं और कितने अच्छे क्रिस्पी एकदम फूले फूले जो गोलगप्पे हैं वो हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। तो जल्दी से आ जाइए आप लोग भी। आ, आप देख सकते हैं कि बिल्कुल वैसे ही बने हैं जैसे मार्केट के बनते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही लगते हैं। जो हम लोग रेडीमेड लेकर आते हैं जो पैकेट वाले, उनमें बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आता, वो आर्टिफिशियल टाइप ही लगते हैं। लेकिन अगर ये ऐसे बनाएँगे तो वो बिल्कुल एकदम ओरिजिनल लगेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छे से यमी यमी टेस्टी टेस्टी गोलगप्पे बनकर तैयार हैं। ये मैं आपको थोड़ा सा तोड़ कर दिखा देती हूँ।
और यहाँ पर अभी मैं पानी बनाने की तैयारी कर रही थी। तो ये जो क्लिप है वो थोड़ा सा मेरे से मिस्टेक हो गई, कुछ गलत तरीके से ली गई है, लेकिन फिर भी मुझे दिखाना ज़रूरी था क्योंकि यही मेन पार्ट था इसका। तो आ, हरा धनिया, हरी मिर्च और पुदीना वगैरह मैंने ले लिया है। ये है चीनी। चीनी की भी इसमें ज़रूरत होती है और सभी चीज़ों को मैंने पीस लिया है। अब इसमें ऐड कर देंगे चीनी और आ, जो इमली का पाउडर है, इमली का जो पानी है वो भी मैंने पहले से बना कर रख लिया था। जितना खट्टा आप लोगों को चाहिए उसी अकॉर्डिंग। तो ठंडे पानी में मैंने सारे जो आ, मसाले थे जो मैंने पीसे थे वो रख लिए थे और ये इमली का पानी है ये भी मैं छान कर इसमें डाल दूँगी। और ये वाला जो पानी है ना, इसको अगर हम एक दिन बाद खाते हैं और मतलब एक दिन बाद अगर हम टेस्ट करते हैं तो ज़्यादा टेस्ट आता है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आप लोग भी अपने घर पे ट्राई करना और मुझे कमेंट करके बताना कि कैसी लगी। तो तब तक के लिए चलो करते हैं वीडियो को एंड। Bye bye.